जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग indian infotech कंपनी के बारे में बात करेंगे। आज इस कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं, जिसके ऊपर बिना देरी किए हम लोग डायरेक्ट आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे तो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग हुई है वो आज यानी कि बारह फरवरी को हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं, जिसके बारे में अब हम लोग बात करेंगे। तो डायरेक्ट आते हैं क्वार्टर थ्री के नंबर के ऊपर और अपना देखते हैं कैसा आया है क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इस बार। ये कॉलम क्वार्टर थ्री के लिए है और यह कॉलम पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर टू के नतीजों को बताने के लिए बनाया गया है तथा ये वाला कॉलम पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए थे उसको दर्शाने के लिए बनाया गया है। आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में indian infotech का रेवेन्यू दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए का हुआ है और पिछले क्वार्टर में भी दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए का ही कंपनी को रेवेन्यू प्राप्त हुआ था। यानी कि क्वार्टर टू क्वार्टर बात करें तो रेवेन्यू बढ़ा नहीं है और ना ही कम हुआ है, अर्थात सेम ही रह गया है। तो ये एक प्रकार से अच्छा है, भले रेवेन्यू नहीं बढ़ा है लेकिन कम नहीं हुआ है, इस मामले में भी यह ठीक है। लेकिन बात करें पिछले साल के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की तो उसमें तीन करोड़ का रेवेन्यू कंपनी को सीधे सीधे प्राप्त हुआ था, अर्थात सालाना स्तर पर थोड़ा सा गिरावट आया है, लेकिन क्वार्टरली बेसिस पर देखें तो रेवेन्यू सेम है। अब बात करें एक्सपेंडिचर की अर्थात खर्चे की, तो क्वार्टर थ्री में indian infotech ने उनसठ लाख रुपए अपने बिजनेस पर खर्च किए हैं, जो कि पिछले क्वार्टर में ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार था और अगर साल भर पहले की बात करें तो दो करोड़ छाछठ लाख रुपए कंपनी ने अपने बिजनेस पर अलग अलग कार्यों पर खर्च किए थे। तो जैसे हम देख रहे हैं कंपनी का रेवेन्यू में गिरावट आया है, कंपनी ने अपने खर्चे भी सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर कम किए हैं। तो ये एक प्रकार से अच्छी बात होती है कि अगर आमदनी नहीं हो रही है तो खर्चा कम किया जाए, जैसे कंपनी ने किया है। अब बात करें पीएटी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, इसलिए इसको शुद्ध मुनाफा भी कहते हैं। तो देखेंगे क्वार्टर थ्री में indian infotech को एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए का शुद्ध मुनाफा प्राप्त हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में दो करोड़ तेरह लाख का हुआ था। अर्थात क्वार्टरली स्तर पर देखें तो कंपनी को प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन जब हम सालाना स्तर पर देखते हैं तो पिछले साल क्वार्टर थ्री में कंपनी को तैंतीस लाख का शुद्ध मुनाफा प्राप्त हुआ था। यानी कि सालाना स्तर पर अब भी कंपनी मुनाफे में घाटा में नहीं है, क्वार्टरली स्तर पर बस थोड़ा सा गिरावट आया है। अब बात करें ईपीएस अर्थात अर्निंग पर share की, तो देखेंगे क्वार्टर थ्री में अभी तक जब मैं यह वीडियो वीडियो बना रहा हूँ अर्निंग पर share का डाटा उपलब्ध नहीं हो पाया है। पिछले क्वार्टर की बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो दो पैसा हुआ था तथा साल भर पहले की बात करें तो कुछ ईपीएस नहीं हुआ था, जीरो पॉइंट जीरो जीरो ही है। तो अब अगर ओवरऑल बात करें तो नतीजे ना तो बेहद बुरे आए हैं ना ही बेहद शानदार आए हैं। कंपनी में अब आगे क्या होगा यह डिपेंड करता है मार्केट के मूड पर और कम्युनिटी सेगमेंट पर, क्योंकि इस कंपनी के ज़्यादातर जो हिस्सेदारी है पब्लिक के पास है और कंपनी वैसे भी बहुत बुरी नहीं है, फंडामेंटल उतने भी बुरे नहीं है। फिर भी अगर बहुत ज़्यादा आपको नुकसान हो रहा है तो आप निकल सकते हैं, लेकिन अगर आप भी आप मुनाफा में हैं और इसमें समय देना चाहते हैं तो इसमें समय दिया जा सकता है, कंपनी उतनी भी बुरी नहीं है, लॉन्ग टर्म में सस्टेन कर सकती है। उम्मीद करता हूँ मैंने जो बताया आपको समझ में आया होगा। मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।